काली कौन है? काली? देवी काली? काली मुसीबत हैं वो महिला, वो बहुत भयंकर महिला है वैसी महिला को संभालने के लिए आपको एक अलग तरह कहुनर चाहिए क्योंकि भारत में विशेश रूप से विभिन देवताओं और देवियों का स्रिजन किया गया है वैसे तो ये असी में तूर्जा है पर कुछ ऐसे प्राणी जो बखान करने के बज़ाए कुछ देश्चों के लिए इसका उप्योग करना चाहते थे और जब उनमें चेतना की एक खास थिती थी तब उन्होंने कुछ रूपों का स्रिजन किया कुछ सुखद, कुछ प्रचंड, कुछ दूसरी तरह के ताकि उनका उप्योग आपके जीवन के अलग-अलग आयामों के लिए किया जा सके ये ऐसे हैं, शिक्षा-शिक्षा ही है लेकिन अब शिक्षा की कई सारी शाखाएं हैं, है ना? जो अच्छे से स्थापित हैं वरना एक समय था जब शिक्षा का मतलब था कि सभी हर चीज सीखते थे अब हर चीज के विशेशग्य होते हैं, है ना? इस तरह उन्होंने अलग-अलग तरीकों से उर्जा बनाई ताकि ये उर्जा विभिन लोगों के लिए अलग-अलग तरीकों से उपलब्ध हो सके क्योंकि उन्हें अपने जीवन के कुछ पहलूँ के लिए इसकी जरूरत होती थी काली बहुत प्रचंड है कई मायनों में दूसरे रूपों की तुलना में उन तक आसानी से पहुँचा जा सकता है काफी आसानी से पहुँचा जा सकता है लेकिन साथ ही वो बहुत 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 प्रचंड है जब आप किसी प्रचंड रूप को आमंतरित करते हैं और अगर आप उन्हें संभालना नहीं जानते, तो वो आपको चोड़ दे सकते हैं। कुछ और भी हैं, जो और भी ज्यादा प्रचंड हैं, भयानक हैं, लेकिन उन्ह सभी का एक उद्देश्य होता है। ये सब अतीत में कुछ योगियों द्वारा बनाई गए हैं, उन्हें एक रूप दिया गया है, और वो बस वहाँ मौझूद हैं, वो आपके लिए एक वास्तविक्ता बन सकते हैं। अगर आप उस तरह की उर्जा को आकरशित करने के लिए कुछ प्रक्रियाई करें, तो ये आपके लिए एक जीवंत वास्तविक्ता बन सकते हैं। सिधान्त रूप से ये संभव है कि अगर हम चाहें तो उसके लिए एक भौतिक शरीर बना सकते हैं। अगर मैं किसी और रूप में होता, तो लोगों के लिए बहुत आसान होता, क्योंकि तब आपको नहीं दिखता। जब आप किसी को इनसान के रूप में देखते हैं, तो उसे आपके तरकिक तरीकों में फिट होना होता है, है ना। अगर वो आपके तरक में फिट नहीं होता, तो आप उसे आत्म ग्यानी के रूप में नहीं देखेंगे, आप उसे पागल मानेंगे। तो भौत एक शरीर बनाने का कोई फाइदा नहीं है, पर काली उस उर्जा का एक आयाम है, ध्यान लिंग में सबी आयाम शामिल हैं, तो ये एक अलग चीज है, पर काली एक खास आयाम है, उन्होंने काली को बना कर खुला छोड़ दिया, तो उन्हें कुछ स्थानों पर कु दूसरी भी हैं, डाकिनी, राकिनी, लंकिनी, बहुत सी हैं, जो सभी यौगिक परंपरा का हिस्सा थी, लेकिन आम तोर पर हम उन जगाओं में लोगों के साथ नहीं जाते, क्योंकि ज्यादतर लोगों के लिए ऐसी चीज़ें जरूरी नहीं हैं, ये सिर्फ उनके लिए है जो दुनिया के साथ कुछ चीज़ें करना चाते हैं, उन्हें ये चीज़ें जानने की जरूरत होती है, दूसरे लोग जो सिर्फ आपकी मुक्ति चाते हैं, उन्हें ऐसी चीज़ों पर विश्वास करने की जरूरत भी नहीं है, उन्हें ऐसी जगाओं में घुसने की जरू जटलता हैं यह सृष्टी करता की भूमिका करने की कोशिश करने जैसा है इसमें बहुत अधिक जटलता हैं इसमें भी जटलता हैं झाल